हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PVRstudy में। एक टॉपिक में एक video, बिल्कुल सही सुना आपने, पूरे एक video में एक टॉपिक खत्म करने की पूरी कोशिश है, वही सीरीज चल रही। video नंबर 20 है, बी ट्वेंटी यहाँ पर लिखा है। टॉपिक होगा percentage वृद्धि और percentage कमी पर आधारित प्रश्न। जैसे देखिए, निरंतर महंगाई बढ़ रही है। आज के आने वाले टाइम में जो कलम आज ये सौ पचास रुपए के मिल रही है, वो आने वाले टाइम में हज़ार रुपए की मिलेगी। तो वैसे वृद्धि निरंतर बढ़ रही है। आज दूध की कीमत सत्तर रुपए लीटर है, ठीक है। यदि कीमत पाँच प्रतिशत बढ़ जाए तो नई कीमत कितना रुपए लीटर हो जाएगी, बताइए कैसे हल करेंगे। देखिए ये सब चीजें आपको आना चाहिए, भले आपको कोई एग्जाम नहीं देना है, बट ये आना चाहिए। तो पहले हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, पुरानी कीमत, ठीक है, या पुराना मूल्य कितना है, सत्तर रुपया पर लीटर। कह रहा कि पांच परसेंट बढ़ जाए तो आप लिखिए पांच परसेंट किसका, सत्तर का पांच परसेंट बढ़ेगा ना भैया, जितना आज है उतने का तो पांच परसेंट बढ़ेगा। तो आप लिख लो सत्तर का पांच परसेंट बराबर सत्तर गुणा पांच और परसेंट हटा के सौ से भाग करेंगे, क्योंकि ये चीजें मैं आपको बता चुका हूं कैसे होता है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, पांच दूना दस, फाइनल में सात बटा दो आया, जिसे आप तीन दशमलव पांच लिख सकते हो। मतलब सत्तर का पांच परसेंट साढ़े तीन रुपया होगा, ठीक है। तो आप ये समझ लो यहां पर जो नई कीमत होगी या नया मूल्य क्या होगा, सत्तर धन three point five equal seventy three point five रुपया, यानी तिहत्तर रुपया पांच पैसा, सॉरी पचास पैसा। जो दूध सत्तर रुपया लीटर मिल रहा है वो साढ़े तिहत्तर रुपया लीटर मिलेगा अगर पांच प्रतिशत बढ़ जाएगा तो, ठीक है, समझ में आया। चलिए आगे नेक्स्ट। कह रहे चावल की कीमत एक सौ बीस रुपया पर केजी है, अगर इसमें दस प्रतिशत की वृद्धि हो जा रही है तो नई दर क्या होगी। कोई बड़ी बात नहीं है, निरंतर महंगाई बढ़ रही तो कुछ भी हो सकता है भाई, दस परसेंट क्या पचास परसेंट भी बढ़ सकता है, बहुत सिंपल सी बात है। ये कापियां जो आप देख रहे हो ना, ये कापियां, ये अभी साल भर पहले, छह महीना पहले इतनी मोटी कापी आपकी कितने की मिलती थी, साठ रुपए की, पचास रुपए की, अब ये मिल रही डेढ़ सौ रुपए की। तो वृद्धि तो हो रही निरंतर ना। चलिए करिए, इसमें क्या करना है, हल कर लो भैया। लिखो पुरानी कीमत, पुरानी कीमत कितना है, एक सौ बीस रुपया पर केजी। कह रहा दस परसेंट वृद्धि हो रही है तो एक सौ बीस का टेन परसेंट बराबर एक सौ बीस गुणा दस बटे सौ, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल बराबर बारह रुपया। कितना? बारह रुपया। यानी एक सौ बीस का जो दस परसेंट है वो कितना होगा? बारह रुपया होगा। तो नई कीमत बराबर लिख लो आप नीचे, लिखो नई कीमत बराबर 120 धन 12 बराबर 132 रुपया पर केजी। जो 120 रुपया था वो कितना हो गया? 132 रुपया पर केजी हो गया। इसमें किसी को डाउट इतने में नहीं? और फिर तीसरा सबसे सर्वप्रिय वस्तु आज संसार में मोबाइल है, मन में जो कुछ मोबाइल में सब कुछ। तो देखो इसकी कीमत तो निरंतर बढ़ना कोई बड़ी बात है नहीं, मांग बढ़ती है तो कीमत बढ़ जाती है, है ना। तो इसका ओल्ड प्राइस कितना था? बारह हजार रुपया। अब न्यू प्राइस हो गया चौदह हजार रुपया। तो सीधा सीधा लिखो वृद्धि कितना हुई, वृद्धि कितना हुई, थोड़ा शॉर्टकट में हल कर रहा हूं, ठीक है। वृद्धि हुई पूरा पूरा दो हजार रुपया की ना। कह रहा कितने परसेंट की वृद्धि हुई। साथियों प्रतिशत वृद्धि बराबर होता है सूत्र, वो क्या होता है जानते हो? जितना भी वृद्धि हुई है उसको सौ से गुणा कर लो और जो पुराना मूल्य था उसका उससे भाग करना है, या फिर अगर लाभ हानि वाला है तो जो क्रय मूल्य होगा कॉस्ट प्राइस उससे भाग करना है। तो इसमें कॉस्ट प्राइस या पुराना मूल्य बारह हजार रुपया था, दो जीरो तिफर का तिफर का, भैया इनको भाग कर लो। सवाल नंबर तीन है, I think ये दशमलव में आएगा, जो कुछ भी आएगा लगभग आएगा सोलह दशमलव कुछ ना, भाग कर लो। दो सौ बटे बारह इक्वल सोलह दशमलव छः सात परसेंट आएगा। आप इनको भाग दे लो, नहीं आएगा तो मुझे बताना, भाग देना सभी को आता है, है ना। बढ़िया, चलो आगे फोर नंबर में चलो। क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है कि एक कूलर का मूल्य चौरासी सौ रुपये है, आठ हजार चार सौ रुपये है, ये पुराना मूल्य है। नया मूल्य आठ हजार छह सौ अस्सी रुपये है। तो प्रतिशत वृद्धि बताइए, प्रतिशत वृद्धि बताइए। आइए देखते हैं, समझना है यहाँ पे। और मैं उम्मीद करता हूं कि इसको आप होमवर्क में भी कर लेंगे ना। देखो लिखो यहाँ पर पुराना मूल्य बराबर कितना है, मूल्य बराबर कितना है? आठ हज़ार चार सौ रुपया। और न्यू मूल्य कितना है? न्यू प्राइस कितना है? छियासी अस्सी रुपया। तो वृद्धि कितना हुई? वृद्धि हुई भाई दो सौ अस्सी रुपया की। तो percentage वृद्धि निकाल लो आप दो सौ अस्सी को कर लो सौ से गुणा। अब सही से लिख दो भैया। सौ से गुणा कर लो और भाग कर लो किससे? जो आपका पहले वाला मूल्य था। इनसे भाग करके आप निकाल लो, तीन परसेंट के आसपास आएगा ये। दो ज़ीरो चौरासी से भाग करोगे, तीन दशमलव तीन चार परसेंट समथिंग आएगा। कितना आएगा? तीन दशमलव तीन चार परसेंट। इसमें किसी को कोई डाउट तो मुझे बताओ। नहीं? अगला पाँच नंबर पे चलो। कह रहा सौ के जी आटा की कीमत जो है, पुरानी कीमत अठहत्तर सौ रुपये थी, यानी सात हज़ार आठ सौ रुपये पर कुंटल आटा था। नई कीमत चौरासी सौ रुपये हो गई तो वृद्धि बताओ कितने परसेंट की हुई? करके बता लोगे ना पक्का? ये होमवर्क रहेगा आपके लिए। इसको हल करो और मुझे बताओ। ठीक है? इसको हल करके मुझे बताना। चलो। किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिएगा, ऐसे एक एक टॉपिक एक एक video में खत्म होगा। अगर आपका कोई डाउट है, अगला टॉपिक क्या चाहते हो आप कमेंट करना, मैं बताऊँगा। ठीक है, video को लाइक ज़रूर करना और शेयर करना खूब दबा के। अपनी जो भी डाउट है कमेंट करिए, मैं उसका एक नया video बनाऊँगा। क्योंकि छोटे छोटे video सीरीज़ में आपको पूरी चीज़ें क्लियर होंगी।